हेलो फ्रेंड्स, तो आज का हमारा टॉपिक है how to calculate standard deviation. इससे पहले हमने मीन मीडियन मोड पर वीडियो बनाई थी। यदि आपने हमारी वो वीडियो नहीं देखी है तो आई बटन पर क्लिक करके आप वो वीडियो देख सकते हैं। तो आज हम डिस्कस करेंगे standard deviation, जिसे हिंदी में मानक विचलन या प्रमाप विचलन भी कहते हैं। standard deviation को सिग्मा से रिप्रेजेंट करते हैं और इसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है आपका sigma is under root summation D square upon N. ये होता है standard deviation का फॉर्मूला। यहाँ पर जो ये डी है ये होता है आपका D x minus x bar. यदि हम इस डी की वैल्यू को इसमें रख देते हैं तो आपका जो फॉर्मूला होता है कुछ इस टाइप से होता है, under root summation x minus x bar upon N. तो ये हो गया आपका standard deviation का फॉर्मूला। इसके बाद देखते हैं हम कोफिशिएंट ऑफ standard deviation का formula and coefficient of variance का फॉर्मूला। एंड उसके बाद देखेंगे इन फॉर्मूले के बेस पर क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं वो किस टाइप से पूछे जाते हैं और उनको कैलकुलेट किस टाइप से करते हैं। सबसे पहले देखते हैं कोफिशिएंट ऑफ standard deviation का फॉर्मूला। तो पहले देखते हैं coefficient of standard deviation. Coefficient of standard deviation का जो फॉर्मूला होता है वो होता है आपका coefficient of standard deviation is standard deviation by mean. तो ये होता है आपका कोफिशिएंट ऑफ standard deviation का फॉर्मूला। इसके बाद देखते हैं कोफिशिएंट ऑफ वेरिएंस। तो कोफिशिएंट ऑफ वेरिएंस को हम रिप्रेजेंट करेंगे सी वी से। तो सी वी होता है आपका standard deviation by mean into hundred percentage. तो ये होता है आपका कोफिशिएंट ऑफ वेरिएंस का फॉर्मूला। अब देखते हैं इन तीनों फॉर्मूलों के बेस पर जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो किस टाइप से पूछे जाते हैं और हम उनको कैलकुलेट किस टाइप से करते हैं। तो सबसे पहले देखेंगे हम standard deviation किस टाइप से कैलकुलेट करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है calculate the standard deviation. Question दिया आपका twelve five ten seven eight nine five. ये मान लीजिए किसी के मार्क्स हैं। तो हम इस क्वेश्चन को इसमें कैलकुलेट कैसे करेंगे standard deviation को। तो सबसे पहले हम लिख लेते हैं यहाँ पे फॉर्मूला क्या होता है standard deviation का। तो standard deviation का जो फॉर्मूला होता है वो अभी हमने बताया था आपको, वो होता है sigma under root Summation D square upon N. तो ये होता है आपका फॉर्मूला standard deviation का। तो standard deviation को निकालने के लिए हम एक टेबल ड्रॉ करते हैं, उसके बाद आपको बताएंगे कि उसे किस टाइप से हम standard deviation को कैलकुलेट करते हैं। तो यहाँ पे हमने ये टेबल ड्रॉ कर ली है। तो यहाँ पे हमने लिखा है एक्स, यानी ये जो है मान लीजिए किसी के मार्क्स दिए हुए हैं और इनको हमने रिप्रेजेंट किया है एक्स से। तो यहाँ पे हमने लिख लिया है एक्स और ये सारे मार्क्स हमने लिख लिए हैं। इसके बाद फॉर्मूले में आपका डी स्क्वायर, तो पहले हम निकालेंगे डी, फिर उसका कर देंगे हम स्क्वायर। तो इस प्रकार से आपको एक टेबल ड्रॉ कर लेनी है। तो सबसे पहले हम निकालेंगे डी। तो अभी आपको बताया था कि D x minus x bar, तो हमारा जो एक्स है वो यहाँ पे दिए हुए हैं और जो हमारा एक्स बार यानी मीन है वो हमें फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले हम फाइंड आउट करेंगे मीन। तो आपको पता है कि मीन हम किस टाइप से निकालते हैं। तो मीन का जो फॉर्मूला होता है वो होता है आपका x bar summation x upon N. तो समेशन एक्स होता है आपका इन सभी का ऐड। तो इन सभी को जब हम ऐड करेंगे तो हमारा जो ऐड करके जो आएगा वो आएगा आपका, ये होगा आपका summation x is equal to fifty six. तो यहाँ पे लिखेंगे हम फिफ्टी सिक्स वाई एन होता है, ये कितने नंबर हैं, तो ये हैं आपके seven, one two three four five six seven. तो हम फिफ्टी सिक्स को सेवन से डिवाइड कर देंगे तो हमारा जो आएगा ये आएगा मीन आपका एट। तो अब हम डी को कैलकुलेट कर सकते हैं, तो करते हैं। तो डी का एक्स माइनस एक्स बार, तो पहले हम फर्स्ट के लिए कर, पहले हम फर्स्ट के लिए करते हैं। तो ये आपका ट्वेल्व, तो यहाँ पे लिखेंगे हम ट्वेल्व माइनस मीन आया है हमारा एट, तो यहाँ पे लिखेंगे एट। तो ट्वेल्व में से एट यदि हम माइनस करेंगे तो आएगा हमारा फोर। तो इस प्रकार से आप डी की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं। तो हमारे इसके लिए जो डी की वैल्यू आई वो आई है हमारी फोर। इसके बाद निकालेंगे हम फाइव के लिए। इसी प्रकार हम फाइव के लिए निकाल निकालते हैं। तो यहाँ पे आएगा D x minus x bar, तो एक्स है हमारा फाइव माइनस और मीन आया है हमारा एट, तो ये आ जाएगा आपका माइनस थ्री। तो इस प्रकार से आप डी की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं। तो जब हम इस टेन की निकालेंगे तो ये आएगा हमारा टू, एंड सेवन की निकालेंगे माइनस वन, एट की निकालेंगे ज़ीरो, नाइन की निकालेंगे वन एंड फाइव की निकालेंगे तो माइनस थ्री। तो इस प्रकार से आप डी की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं। इसके बाद हम इनका करेंगे स्क्वायर, डी स्क्वायर, क्योंकि फॉर्मूले में हमारा डी स्क्वायर। तो जब हम स्क्वायर करेंगे फोर का तो आएगा हमारा सिक्सटीन, एंड थ्री का करेंगे तो नाइन, टू का फोर और वन का करेंगे तो आएगा वन, ज़ीरो का ज़ीरो एंड वन का वन एंड थ्री का आएगा हमारा नाइन। तो हम इन माइनस से हमें कोई भी मतलब नहीं है, हमको ये ऐड ही करने हैं। तो जब इनको ऐड करेंगे तो हमारा आएगा यहाँ पे फोर्टीन। तो ये हो जाएगा summation D square is equal to fourteen. तो अब हम फॉर्मूले में इसको रख देंगे। तो फॉर्मूला था हमारा sigma summation D square y n. तो अभी हमने समेशन डी स्क्वायर की वैल्यू निकाली थी, वो आई थी हमारी फोर्टीन। तो यहाँ पे रख देंगे हम, तो सिगल टू फोर्टीन वाई एन है हमारे कितने टोटल नंबर हैं, तो ये है हमारे seven, under root seven. And इसके बाद हम सेवन को, फोर्टीन को डिवाइड करेंगे सेवन से, तो हमारा आएगा five point seven one under root. जब हम फाइव पॉइंट सेवन वन की वैल्यू निकाल, अंडर रूट की वैल्यू निकालेंगे तो हमारा आंसर आएगा टू पॉइंट थ्री। तो इस प्रकार से आप standard deviation को कैलकुलेट कर सकते हैं। इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि मानक विचलन गुणांक यानी coefficient of standard deviation nine तथा माध्य यानी मीन पंद्रह हो तो standard deviation क्या होगा। तो हमने अभी आपको फॉर्मूला बताया था कोफिशिएंट ऑफ standard deviation का, तो हम उसी फॉर्मूले को यूज़ करेंगे और standard deviation को कैलकुलेट कर देंगे। तो यहाँ पे लगाते हैं formula coefficient of standard deviation, standard deviation upon X bar. तो हमारा कोफिशिएंट ऑफ standard deviation दे दिया हुआ है यहाँ पे नाइन, तो यहाँ पे हम रखेंगे नाइन। standard deviation हमें कैलकुलेट करना है तो इसे ऐसे ही रहने देंगे। एंड एक्स बार यानी मीन की वैल्यू दे रखी है हमें फिफ्टीन, तो ये हो जाएगा आपका standard deviation is equal to fifteen multiply nine, तो ये हो जाएगा standard deviation is equal to one thirty five. तो इस ये निकल गया आपका standard deviation. तो इस प्रकार से आप ये क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन कि यदि standard deviation four point zero five और मीन ट्वेंटी थ्री पॉइंट सिक्स हो तो उसका कोफिशिएंट ऑफ standard deviation क्या होगा। उसी फॉर्मूले का यूज़ करेंगे कोफिशिएंट ऑफ standard deviation. तो करते हैं, यहाँ पे हम शॉर्ट में लिख देते हैं coefficient of standard deviation standard deviation by mean. तो आपका जो standard deviation दे रखा है वो है आपका four point zero five upon mean दे रखा है आपका ट्वेंटी थ्री पॉइंट सिक्स। इसके बाद हम इसे कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ से पॉइंट हटेगा टू ज़ीरो एंड यहाँ से पॉइंट हटेगा one zero and one zero से वन ज़ीरो आपकी कट जाएंगे। तो ये आएगा आपका four hundred five and two hundred thirty two thousand three hundred sixty. तो जब हम इसे इससे डिवाइड करेंगे तो आपका जो आंसर आएगा वो आएगा zero point seven one one seven one. तो इस प्रकार से आप कोफिशिएंट ऑफ standard deviation को निकाल सकते हैं। इसके बाद देखते हैं next question coefficient of variance का। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन कि यदि किसी श्रृंखला में माध्य यानी मीन पचास है और standard deviation फाइव है तो कोफिशिएंट ऑफ वेरिएंस क्या होगा। तो कोफिशिएंट ऑफ वेरिएंस का फॉर्मूला लगा देंगे और उनकी वैल्यू लिख देंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। तो करते हैं सॉल्व। तो कोफिशिएंट ऑफ वेरिएंस का जो फॉर्मूला होता है वो होता है आपका standard deviation by mean into hundred percentage. Standard deviation दिया हुआ है आपका फाइव एंड मीन दिया हुआ है फिफ्टीन एंड यहाँ पे लिखेंगे हम हंड्रेड परसेंटेज। इससे ज़ीरो से ज़ीरो कट जाएगा तो यहाँ आएगा फिफ्टीन बाय फाइव। तो यदि हम इसे एन परसेंटेज, यदि हम फाइव को फिफ्टीन को फाइव से डिवाइड करेंगे तो आएगा हमारा टेन परसेंटेज। तो इस प्रकार से आप कोफिशिएंट ऑफ वेरिएंस निकाल सकते हैं। ये थी आज की हमारी वीडियो। तो यदि आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करना एंड शेयर करना, और यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। Thanks for watching my video.